दोस्तो बाइफाई का नाम आए दिन हम सुनते ही रहते हैं कई सरकारें हमें फ्री बाइफाई देने का बादा करके हम से बोर्ट पाने की उमीद रखती हैं और हम भी फ्री बाइफाई के लिए बोर्ट दे भी देते हैं अब भले ही बहे सरकार आपको free bifi की सुविधा दे रही है या नहीं पर इससे एक बात तो साफ हो जाती है कि bifi आज हमारे जीवन का एक प्रमुक हिसा बन गया है तो आज हम आपको बताने बाले हैं कि bifi क्या है और ये कैसे काम करता है तो चलिए जानते हैं इस बारे में क्या आपने कभी सोचा है कि एक जमाने में सिर्फ केबल आदी के माध्यम से ही डेटा को शेयर किया जाता था इसके लिए हमें डेटा केबल्स की ज़रूरत पड़ती थी लेकिन आज बाइफाई ने डेटा शेयर करने का पूरा तरीका ही बदल दिया है आज से कुछ बक्त पहले यदि कोई कहता कि बहे हवा में अपनी फोटो छोड़ देगा और फिर सामने वाले को बहे चीज मिल जाएगी तो कोई यकीन नहीं करता लेकिन आज बाइफाई की मदद से यह संभव हो सका है पर दोस्तो एक बात जो मेरे दिमाग में अफसर आती है और आप लोग भी कभी ना कभी जरूर सोचते होंगे कि आखिर यह बाइफाई काम कैसे करता है आखिर कैसे एक ब्यक्ति हवा में अपने डेटा को छोड़ देता है और दूसरे ब्यक्ति को बह मिल जाता है तो आपकी जानकारी के लिए बताते हैं कि इसके पीछे सिर्फ वेप्स का हाथ है जैसा कि हम जानते हैं कि वेप्स भी कई तरह की होती है जिन में Radio Wips, Microwips, Visible Range, Invisible Range, Infrared Range, X-ray Range आदिश शामिल होती है Wi-Fi डेटा ट्रांसपर करने के लिए Radio Wips का उप्योग करता है Radio Wips के माध्यम से ही आपके राउटर जो की Wi-Fi का सोर्स होता है और किसी दूसरी डिवाइस के बीच डेटा का आदान परदान हो पाता है इसके काम को और अच्छे से समझने के लिए हमें एक चीज और समझनी पड़ेगी बह है Hertz Hertz frequency मापने की एक आई है जैसे हम बजन को किलोग्राम में, धूरी को किलोमेटर में मापते हैं बैसे ही frequency को Hertz में मापते हैं अब आप सोच रहे हैं कि आकर ये frequency क्या है तो इसको बिल्कुल आसानी से समझते हैं इसके लिए एक घड़ी के minute और second बाले कांटे को लेती हैं minute बाला कांटा सिर्फ एक बार 360 डिगरी घुमता है जबकि second बाला कांटा पूरे 60 बार 360 डिगरी घुमता है ऐसे में यह कह सकते हैं कि second बाले कांटे की frequency 60 राउंड पर घंटा है जबकि minute बाले कांटे की frequency एक राउंड पर घंटा है इससे एक बात तो साफ हो रही है कि जिसकी frequency जितनी ज़्यादा होगी उसकी गती भी उतनी ही तेज होगी यही बात बाई-फाई में भी लागू होती है बाई-फाई अभी सिर्फ दो frequency पर काम करता है जो की 2.4 GHz और 5 GHz है जो 2.4 GHz की frequency है उसकी गती धीमी होती है मतलब यह है उतने ही वक्त में कम डेटा ट्रांसफर करता है लेकिन इसकी range काफी ज़्यादा है मतलब रिसीब करने वाले दूर भी हो तो डेटा भेज सकते हैं भही दूसरी ओर 5 GHz की frequency की range तो कम है लेकिन इसकी डेटा ट्रांसफर करने की speed बहुत तेज है लेकिन बर्तमान में इस बात के लिए पुर जोर कोशिश की जा रही है कि आखिर किस तरह अधिक speed के साथ ज्यादा दूरी तक डेटा को ट्रांसफर कर सकते हैं बाइफाई हाला की आज बहुत प्रचलित है लेकिन फिर भी इसकी speed उतनी नहीं है तो भाई कैसा लगा आपको ये वीडियो जरा comment करके हमें भी बताएं और हाद ग्यान विग्यान से जुड़े ऐसे ही दिल्चस वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें वीडियो देखने के लिए धिन्यवाद